दोस्तों, क्या आपके भी yt studio पे इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है? We are experiencing issue with the system for real time data की प्रॉब्लम। इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स आउट करना है, आज की इस वीडियो में हम आपको डिटेल्स में जानकारी देने वाला हूं। दोस्तों, वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अब एक्चुअली क्या है, काफ़ी बंदे लोग हैं इधर क्लिक करते हैं, यहाँ पे इस प्रकार की प्रॉब्लम है रियल टाइम वाले ऑप्शन में गाइस यहाँ पे देखने को मिल रही है। ऐसे में आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो और आप लोग भी जानना चाहें तो ये प्रॉब्लम क्या होने वाली है। I think आप लोग किसी के किसी भी वीडियो पर क्लिक करते हो, जो भी आपने अपलोड किया उस वीडियो के दोस्तों यहाँ पे रियल टाइम पे जाते हो, रियल टाइम पे जाने के बाद में तब भी दोस्तों आपको वही प्रॉब्लम है बार बार यहाँ पे फेस करने को मिल रही है इस प्रकार से। और आप लोग देख सकते हो, और यहाँ पे लिखा हुआ we are working on the issue. तो दोस्तों यहाँ पे ये प्रॉब्लम होने वाली है, उसे सोल्व करना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यदि आप लोग सोल्व नहीं करते हो तो इसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत आएगी आपको। अब एक एक्चुअली ऐसे में काफ़ी बंदे लोग परेशान हैं जो चाहते हैं आखिर ये प्रॉब्लम क्या होने वाली है, आखिर मतलब घबराए हुए हैं वो लोग, सोच रहे हैं इससे कहीं चैनल पर कोई इफेक्ट तो नहीं पड़ेगा। बट आपको हम बताते चलें, इस प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए आपको सबसे पहले वापस आना है अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे। मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन पे आने के बाद में आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पे ऑफिशियली आपको प्ले स्टोर ओपन करना है, आपको सर्च बार में जाना है, सर्च करना है YT studio. YT studio search करने के बाद में आपका yt studio application है, अपडेट मांग रहा होगा, आपको इसको अपडेट करना है। ओके दोस्तों, yt studio application को सक्सेसफुली एक बार अपडेट करना है। एंड जैसे ही दोस्तों यहाँ पे जो आपका yt studio है एप्लीकेशन है सक्सेसफुली अपडेट होता है, आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, इंस्टॉल हो जाएगा। अब अपडेट करने के बाद में आपको वापस आना है, आपको इसके ऊपर प्रेस करना है या फिर इंफॉर्मेशन के अंदर आना है, आपको यहाँ से फोर्स स्टॉप करना है, देन स्टोरेज पे आना है, clear all data clear storage कर देना है अपने yt studio का। अब दोस्तों जैसे आप लोग clear storage clear all data करते हो अपने yt studio का, अब दोस्तों यहाँ पे आपका काम है कंप्लीट हो चुका है। अब ऐसे में यहाँ से आपको सिंपली यहाँ से कट मारना है, ध्यान से समझिए मेरी बात को। कट मारने के बाद में yt studio को ओपन करना, जो भी जीमेल हो उससे लॉगिन कर लेना है अपने, जो भी आपका यूट्यूब चैनल उसको लॉगिन करने के बाद में एंड इस प्रकार का इंटरफेस आएगा, गेट स्टार्ट करना है। एंड आप लोग देख सकते हो, जैसे कि एक एग्जांपल के लिए मैं आपको बता दूं, इसके ऊपर क्लिक करना है। अभी आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, जैसे कि ये वीडियो है, ये हाल ही में वीडियो पड़ा हुआ है और ये प्रॉब्लम आपको अचानक से फेस करने को मिल रही है, पहले तो नहीं आ रही है। This my cost and guys यहाँ पे increase viewers content and guys report of video performance. तो दोस्तों यहाँ पे इनके कहने का मतलब है कि दोस्तों यहाँ पे जो आपका रियल टाइम है, जैसे कि सिस्टम रियल टाइम है उसमें इशू है, और वहीं पे दोस्तों यहाँ पे रिपोर्ट, आप काफ़ी बंदे लोग सोच रहे हैं कहीं मेरी वीडियो पे रिपोर्ट तो नहीं पड़ गया है, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला है। इस चीज़ का आपको स्क्रीनशॉट लेना है, फिर आपको यहाँ से कट मारना है, ध्यान से समझना है। आपको ऑफिशियली ट्विटर को ओपन करना है, आपको यहाँ पे सर्च बार में सर्च करना है यूट्यूब, यूट्यूब सर्च करना है, ऑफिशियली इधर आना है और यहाँ पे क्लिक करना है, इधर आना है और उसी स्क्रीनशॉट को यहाँ पे अपलोड करना है और यहाँ पे लिखना है problem सोल्व। प्रॉब्लम सोल्व लिखते ही दोस्तों यहाँ पे आपकी प्रॉब्लम है, यूट्यूब वाले देखेंगे फिर आपकी प्रॉब्लम सोल्व कर देंगे। एंड दोस्तों यहाँ पे ये आपके ऊपर डिपेंड नहीं करता है, ना ही आप लोग अपने खुद से इस प्रॉब्लम को सोल्व कर पाओगे। यदि बग और ग्लिच वगैरह होती ना तो वो फिक्स आउट हो जाते ही, क्लियर ऑल डाटा। और प्लस दोस्तों अपडेट करने में कोई इसमें बग नहीं है, कोई ग्लिच नहीं है, एक यूट्यूब का सिस्टम है वो इस टाइम पर डाउन है, आपको परेशान नहीं होना है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है। मेरा खुद चैनल है, ओके, आपको कोई दिक्कत नहीं लेना, आपकी ठीक हो जाएगी, फिक्स आउट हो जाएगी करीब शाम को दोस्तों यहाँ पे एक से लेके दो बजे के टाइम पे, ओके। एंड आपको वेट करना है।